नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आप सभी का कार्यक्रम योग और जीवन में। दर्शकों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि मौसम बड़ी तेज़ी से बदल रहा है, दिन प्रतिदिन गर्मी बढ़ रही है और ऐसे मौसम में हम सब लोगों का स्वस्थ रहना बहुत आवश्यक है और ऐसे मौसम में हम लोगों को अपनी एक्स्ट्रा केयर करने की बहुत ज़रूरत है। इस मौसम को कैसे हम सहजता और सुगमता से निकाल लें, तो इसके लिए बहुत आवश्यक है कि हम लोग स्वस्थ रहें। और दर्शकों, हम बता दें कि आज का हमारा विषय है बदलता मौसम और योगासन, और इस विषय पर विस्तृत जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित हैं प्रोफेसर लीलाधर शर्मा जी, जो कि अध्यक्ष हैं हिमाचल प्रदेश योगासन संघ और पतंजलि के जो हैं ये कार्यकारिणी अध्यक्ष भी हैं हिमाचल प्रदेश में। सर, आपका हमारे स्टूडियो में आने के लिए बहुत बहुत स्वागत है।
अदिति जी बहुत बहुत धन्यवाद। दूरदर्शन के सभी दर्शकों को मेरा प्रणाम, नमस्कार।
प्रोफेसर साहब, जैसे कि हम सब जानते हैं कि आजकल जो है वो मौसम बड़ी तेज़ी से बढ़ रहा है और इस बदलते मौसम में हम किन-किन बीमारियों का जो है वो शिकार हो सकते हैं?
देखिए, आजकल जो मौसम बदल रहा है, इसमें मुख्य रूप से हमें सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी या गले में खराश इत्यादि इस तरह की अनेक बीमारियों से जूझना पड़ता है।
जी। जी। अ, जैसे कि आपने बोला कि हमें बुखार, सर्दी, खांसी, तो जैसे हम कोविड की सिचुएशन ले सकते हैं कि उस टाइम भी हमें ये ज़्यादा से ज़्यादा सिम्टम्स लोगों में देखने के लिए मिले और लोग इन सिम्टम्स से बहुत ज़्यादा जो है वो डर गए थे।
जी जी बिल्कुल।
जैसे किसी को बुखार आता है तो वो पहले डर जाता है कि कहीं मैं कोविड से ग्रसित तो नहीं हूँ। तो ऐसे सिचुएशन में अ, हम किस तरह से अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं?
देखिए, इसमें जो योग है, योग प्राणायाम ये बहुत ही लाभकारी है।
जी।
चाहे आसन करें हम, प्राणायाम करें, तो बुखार में मैं मुख्य रूप से कहूँ अनेक जड़ी बूटियाँ हैं।
जी। हम्म। जी।
जैसे आसान सा तरीका जो हमारे इधर हर घर में पाया जाता है, जैसे तुलसी के पत्ते हैं, उनको उबाल कर हम उस जो पानी है उसको पी सकते हैं और हमारा बुखार उतर जाता है, दूर हो जाता है।
हम्म। हम्म। जी।
जैसे गिलोय है, अनेक जड़ी बूटियाँ हमारे यहाँ पर हैं, तो उनका सेवन करके हम बुखार को जल्दी से उससे हम स्वस्थ हो सकते हैं।
जी। जी। अ, प्रोफेसर साहब, जैसे कि आज का हमारा विषय ही है योगासन और बदलता हुआ मौसम, तो ऋतु के अनुसार और प्रकृति के अनुसार क्या हमारे योगासन जो हैं वो अलग-अलग होते हैं, डिफरेंट होते हैं?
जो हमारी डेली रूटीन की लाइफ से जो है वो बदलते मौसम में हमारे जो योगासन है वो डिफरेंट होने चाहिए या उन्हीं को ही हमें कैरी ऑन करना चाहिए?
देखिए बस देखिए अदिति जी, इसमें हमें थोड़ा सा ध्यान रखना होता है, क्योंकि जैसे कुछ आसन है, आसन प्राणायाम है, वैसे तो हम लगातार उसको कर सकते हैं चाहे मौसम कैसा भी हो, बट कुछ बातें ऐसी है, कुछ आसन है, प्राणायाम है, उनको जैसे जैसे गर्मी बढ़ रही है, आजकल मौसम बदल रहा है, तो उसमें हम प्राणायाम में कुछ परिवर्तन कर सकते हैं।
जी। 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 जी।
और उसका जिस तरह से हम करें, उसकी गति है, उसकी विधि है, थोड़ा सा उसमें परिवर्तन करके कर सकते हैं।
हम्म।
और कुछ प्राणायाम ऐसे हैं, अभी जैसे हम प्राणायाम करके भी बताएंगे, आसन करके दिखाएंगे, तो उसमें कुछ प्राणायाम ऐसे हैं जिससे हमारे शरीर की जो गर्मी है, चाहे हम कहीं चल के आ रहे हैं, कहीं खेल के आ रहे हैं, दौड़ के, तो वो हमारे शरीर में उन प्राणायाम से ठंडक पहुंचती है।
जी। जी, बिल्कुल। जी। हम्म, हम्म। जी। अ, तो प्रोफेसर साहब, आजकल ऋतु के अनुसार हमारे कौन-कौन से और कैसे-कैसे योगासन होने चाहिए?
अच्छा, देखिए जो हमारा बदलता मौसम है, जो हमारे लंग्स या जैसे श्वसन तंत्र को भी प्रभावित करता है, तो इसके लिए हम कुछ एक आसन हैं, आसनों को बताएंगे, जैसे हमारे दर्शक हैं उनको भी इससे लाभ मिले।
जी। जी। जी बिल्कुल।
तो इसमें कुछ खड़े होके आसन है, जैसे हमें अपने स्थान पर खड़े होना है।
जी। जी।
जैसे हमारे बीच में डेमोस्ट्रेटर हैं हमारे भाई भूपेंद्र जी, तो अभी दर्शकों को करके बताएंगे ताकि सबको समझने में आसानी रहे।
जी। जी।
तो मैं सामान्य से आसन बताऊं, जैसे कि हमारा ताड़ आसन है, जो हमारे श्वसन तंत्र को भी पुष्ट करता है और हमारे जो जैसे हाइट है, कई हमारे भाई छोटे भाई बहन जो जूझ रहे होते हैं जिनकी हाइट नहीं है, इसमें हमें धीरे से दोनों हथेलियां हम ऊपर ले जाते हैं अपने पार्श्व भाग से, और उसमें हमें दोनों हथेलियों को आपस में इंटरलॉक करना है, ठीक है, और उसमें श्वास भरते हुए पूरा ऊपर की ओर खिंचाव देना है अपनी बॉडी को।
जी। जी।
पंजों के बल खड़े होना है और एड़ियां हमारी हवा में होगी।
जी।
जी।
और प्रोफेसर साहब, इसको हमें कितने मिनट करना चाहिए?
अच्छा, देखिए सबसे पहली बात है, जो भी आसन है, प्राणायाम है, जो जिसकी जितनी क्षमता है अपने क्षमता के अनुसार, इसमें कोई जोर जबरदस्ती नहीं है, क्योंकि हम बीमारी को हमने दूर भगाना है, बीमारी को नष्ट करना है, ना कि किसी नई बीमारी को जन्म देना है।
हम्म। हम्म।
जितना हम अपनी क्षमता के अनुसार कर सकते हैं उतने समय में करें। पर थोड़ा सामान्य सा बताऊं, जितनी देर हम श्वास को रोक के रख सकते हैं उतनी देर हम अपने हाथों को ऊपर ले जाएंगे, और जैसे श्वास को बाहर छोड़ना, धीरे धीरे हम नीचे की ओर अपने पैर पूरे जमीन पर छोड़ते हैं।
हम्म। आ, सर, आ, जो अभी लोग अभी इसको करेंगे ही, मतलब जो बिगिनर्स हैं उनके लिए आप आ, क्या सुझाव देना चाहते हैं कि उनको ये जो आसन है वो किस तरह से स्टार्ट करना चाहिए?
अच्छा, देखिए जैसे भी हम अपने आसन में बैठते हैं, जो हमारा जैसे कि भूमि में कुछ ना कुछ हमने रखना है, तो जैसे हम बैठे हैं सामान्य सी स्थिति में हम खड़े हो गए, ठीक है।
जी। हम्म।
हमने सावधान अवस्था में आप देख भी रहे हैं कार्यक्रम में, तो उसमें हम दोनों हथेलियों को धीरे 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 अपने पार्श्व भाग से ऊपर ले जाएंगे और अपने सिर के ऊपर दोनों हथेलियों को आपस में इंटरलॉक कर लेंगे, ठीक है।
जी। हम्म। जी।
और फिर इसको अपोजिट साइड में ऊपर की ओर हमारी हथेलियां होगी और श्वास को हमने भरना है अपने शरीर में, फेफड़ों में, और पूरा खिंचाव पूरी बॉडी में ऊपर, पंजों के बल हमारा बैलेंस होगा और एड़ियां हमारी हवा में होगी।
हम्म। हम्म।
जितनी देर हम श्वास को भर के रख सकते हैं उतनी देर हमने रखना है। जैसे ही हमें ऑक्सीजन की आवश्यकता है, प्राणवायु की आवश्यकता होगी, धीरे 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 हमने वापस आना है।
हम्म। जी।
ये इसकी विधि प्रॉपर जो है।
जी सर। अ, सर, हम लोग डेली जो है वो योगासन करते हैं या जो हमारे दर्शक हैं वो भी योगासन करते होंगे, तो योगासन करने से पहले हमारा आसन कैसा होना चाहिए, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है, हमारे बैठने की विधि, हमारे उठने की विधि, इवन हमारा आसन जो है वो किस प्रकार का हो?
जी। जी। जी, बहुत अच्छा प्रश्न है, क्योंकि जहाँ हम आसन कर रहे हैं, प्राणायाम कर रहे हैं, उससे पहले हमें कुछ बातों का ध्यान रखना है।
जी। जी।
हमारा थोड़ा सा आसपास जैसे कि थोड़ा सा हमारा अच्छा वातावरण हो, वहाँ सफाई का भी ध्यान रखना है।
हम्म।
और हमारी कोई भी जैसे मुलायम सी कोई दरी हो या yoga मैट होती है या हमारी नरम सी, सामान्य शब्दों में बोलूँ कोई कंबल सी हो, उसके ऊपर हम बैठें जिसमें हम सहजतापूर्वक बैठ सकें, हमारे शरीर को, हमारे किसी भी अंग को कोई कष्ट ना हो, जोर ज़बरदस्ती ना हो, ऐसा आसन हो।
हम्म। जी। जी। हम्म। जी।
बिल्कुल।
जी सर। प्रोफेसर साहब, आजकल हम देख रहे हैं कि बदलता हुआ मौसम है और बदलते हुए मौसम का प्रभाव हम पे डायरेक्टली पड़ रहा है, तो क्या इस बदलते मौसम में हमें अपने खान-पान या अपने भोजन के लिए बहुत ज़्यादा जो है वो किन-किन चीज़ों को शामिल करना चाहिए?
अच्छा, देखिए खान पान का तो इस बदलते मौसम में तो ध्यान रखना ही है।
जी।
वैसे तो हमें हमेशा खान पान का ध्यान रखना है, परंतु आजकल बहुत ही ध्यान रखने की बात है, क्योंकि जैसे जैसे गर्मी आ रही है तो हमारा मन करता है सभी का, जब हम चल रहे हैं या हमें कहीं बिल्कुल कोल्ड ड्रिंक पीने का करता है या कुछ बर्फ़ है इत्यादि, इस तरह का मतलब खाने का मन करता है, जो कहीं ना कहीं हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को, हमारे श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है।
हम्म। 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 जी सर, बिल्कुल।
जी, इसमें हमें ध्यान रखना है कि ज़्यादा ठंडा ना खाएं और जो भी ऋतु के अनुसार जैसे जैसे हमारा समय है, जिस तरह से चलता है, ऋतु के अनुसार हम फल खाएं, सब्जियां खाएं, इसका हमने ध्यान रखना है।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल। प्रोफेसर साहब, हम बात कर रहे हैं कि बदलते हुए मौसम में हमें किन-किन योगासन को जो है वो अपने डेली लाइफ में इन्वॉल्व करना है, मतलब कौन-कौन से हमें योगासन करने हैं। तो इसके अलावा हमें और कौन-कौन से जो हमारे बिगनर्स हैं, जो मतलब अभी करना चाहते हैं या करने वाले हैं, उनको जो है वो किस योगासन से स्टार्ट करना चाहिए?
अच्छा, मैं बताऊं, जैसे हमने पहला आसन बताया जो स्टार्टिंग में आसान भी है और इसका बहुत फ़ायदा भी है, जैसे हमारा ताड़ासन हो गया।
जी। जी। हम्म।
इसी के साथ हम अगला करेंगे, जैसे हमने पाद हस्तासन, पाद माने हमारे पाँव और हस्त हाथ।
जी। हम्म।
पाद हस्तासन है, इसमें हम श्वास भरते हुए दोनों हथेलियों को ऊपर ले जाते हैं, जितना हो सके ऊपर की ओर, पीछे जितना हमारी क्षमता है अपने सामर्थ्य के अनुसार, और श्वास छोड़ते हुए धीरे धीरे आगे हमने अपने हाथों से अपने पाँव को छूना है।
जी। जी।
इससे हमारा श्वसन तंत्र भी पुष्ट होता है।
हम्म।
श्वास, जैसे हम श्वास भरा और छोड़ा तो हमने पूरा बाहर श्वास छोड़ना है और हमारी हथेलियां पैर में या हमारे पाँव के साथ बिल्कुल ज़मीन पे लगी हो।
हम्म। जी बिल्कुल सर। और इस आसन को सर हमें कितने मिनट, कितने टाइम करना है?
अच्छा, देखिए जब हम शुरुआत में करते हैं तो धीरे धीरे जैसे कि हम 10 सेकंड से 30 सेकंड करें, धीरे धीरे जैसे जैसे हमारा अभ्यास बढ़ता जाता है तो स्वतः ही हमारी टाइमिंग भी बढ़ती जाती है, तो हम इसको एक मिनट दो मिनट भी कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। जी सर। तो सर क्या इस आसन को जो है वो बुज़ुर्ग या छोटे बच्चे कर सकते हैं?
बिल्कुल वैसे कर सकते हैं। इसमें थोड़ा सा ध्यान रखना है, जिसको कमर दर्द है वो आगे ना झुके, ठीक है जी।
जी। जी।
जिसको भी कमर दर्द है वो जितना सहजता से झुक सकते हैं, ज़्यादा जैसे कि हम हाथ ज़मीन पर लगाते हैं तो जो थोड़ा कमर दर्द का पेशेंट है वो आगे ना झुके झुकें, और जो थोड़ा हर्निया इत्यादि इसका जो पेशेंट है वो पीछे ना झुके।
हम्म, हम्म, पेशेंट है।
थोड़ा सावधानियों का हमने ध्यान रखना है।
जी सर। जी, और मतलब इसको सारे वर्ग के, आयु वर्ग के लोग कर सकते हैं।
बाकी छोटे बड़े कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं।
जी। क्या जिनकी सर्जरी हुई है क्या वो इन आसन को कर सकते हैं सर?
देखिए जो हमारा पहला था, इससे पहले ताड़ासन बताया, उसको कर सकते हैं, और इसमें जिसकी सर्जरी चलो डेढ़ दो महीने तक ना करें उसके बाद कर सकते हैं।
जी। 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 जी सर।
धीरे धीरे करना है।
जी सर।
जी।
तो सर ये जो आसन है इनका क्या बेनिफिट जो है वो आ, हमें मिलता है इस आसन को करने से?
जी, जैसे हमारा ताड़ासन हुआ, ये एक तो ये एकाग्रता बढ़ाता है, ठीक है जी, और हमारी हाइट भी बढ़ाता है।
जी। जी। जी, मतलब आजकल जैसे देखते हैं कि मैक्सिमम बच्चों की हाइट जो है वो बहुत छोटी रहती है।
जैसे हाँ बिल्कुल छोटी छोटी है, वो ताड़ासन करेंगे तो उनकी हाइट बढ़ेगी, पक्का इंक्रीज होगी जी।
जी। हाइट इंक्रीज होगी। जी सर।
और वैसा ही पादहस्तासन है, ये हमारे श्वसन तंत्र को भी पुष्ट करता है और हमारी कमर के लिए, फ्लेक्सिबिलिटी के लिए भी हमारे बहुत लाभकारी।
जी। जी सर। अ, सर अ, आजकल हम अ, हमें देखने के लिए मिला है कि लोग जो है वो प्राणायाम करते हैं, तो प्राणायाम या फिर ये जो आसन है इनको सही कर सही तरीके से करने की विधि क्या रहती है, जो भी आसन होते हैं?
देखिए जब भी हम योग, प्राणायाम, आसन कुछ भी करते हैं तो मैं सामान्य सा बोलूँ, हमें चार बातों का विशेष ध्यान रखना है, ठीक है।
हम्म, हम्म। जी।
विधि, समय, एकाग्रता और निरंतरता।
हम्म। जी।
विधि, टाइम हमारा जैसे कि जितने समय में करना है, कब जैसे करे, टाइमिंग हमारी प्रॉपर हो, विधि हो, सही मेथड से।
हम्म।
क्योंकि कुछ लोगों का कहना रहता है कि हम कई महीनों से, सालों से कर रहे हैं, हमें कुछ बेनिफिट नहीं मिल रहा है, तो उनकी विधि सही नहीं होती है, समय थोड़ा सा गड़बड़ा जाता है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और एकाग्रता से जब हम करते हैं, एकाग्र होके, चाहे प्राणायाम करते हैं आंखें बंद करके, तो निरंतरता के साथ जब हम इन चार बातों का ध्यान रखते हैं तो मैं कहूँ सौ प्रतिशत लाभ होगा।
हम्म।
योग में इतनी ताकत है।
जी सर।
जी।
अगर सर अ, मान लीजिए कि अ, हमारे जैसे ल- कुछ लोग ऐसे या कुछ दर्शक भी ऐसे होंगे कि ड्यू टू जैसे बिजी शेड्यूल होता है तो कुछ लोग जो है वो सुबह आसन नहीं कर पाते हैं, मतलब अ, सबको भाग दौड़ लगी हुई है, अपने ऑफिस वर्क है, सब कुछ है, तो क्या वो अ, जो है वो शाम को हम लोग आसन कर सकते हैं, प्राणायाम या ये सब अ, जो जितने भी योग हैं उनको हम कर सकते हैं अपनी डेली लाइफ में?
देखिए, इसमें थोड़ा सा ध्यान रखने वाली बात है।
जी।
एक जैसे वज्रासन है, वज्रासन तो हम भोजन करने के तुरंत बाद कर सकते हैं, एक ही ऐसा एकमात्र ऐसा आसन है जो हम तुरंत कर सकते हैं।
जी। हम्म हम्म, जी।
तो बाकी इतना मान के चलो तीन चार चार पाँच घंटे पहले यदि हमने भोजन किया है तो उसके बाद हम अच्छी तरह से आसन कर सकते हैं।
हम्म। मतलब हमें रात को डिनर करने से पहले फाइव आवर्स प्रायर हमें वो चीज़ करनी है।
जी, या हमने भोजन कर दिया तो उसके चार पाँच घंटे बाद हम आसन कर सकते हैं।
जी सर।
जी।
और इसके साथ सर हमें और कौन-कौन से योगासन जो है वो आजकल बदलते हुए मौसम में करने चाहिए?
देखिए, बदलता हुआ मौसम है, जैसे बात अभी हुई, हमारे गले में खराश है और हमारे जैसे सर्दी जुकाम और ये चीज़ें मतलब आती ही है मौसम के साथ।
हम्म। जी सर।
तो इसमें सबसे पहले हमने अपना गला है या हमने श्वसन तंत्र है उसको पुष्ट रखना है।
हम्म। जी।
तो इसके लिए हम जैसे कुछ लेट के आसन करते हैं, लेट के आसन करते हैं तो उसमें सबसे पहला आसन बताऊं भुजंगासन, जो सबसे लाभकारी है।
जी। जी।
भुजंगासन में क्या रहता है, हम पेट के बल लेट जाते हैं और हमारी हथेलियां, हमारे हाथ दोनों अपने पार्श्व भाग में, जैसे कि साथ हमारे वक्षस्थल के साथ, और फिर हम श्वास भरते हुए धीरे धीरे अपने मुख को ऊपर उठाते हैं आकाश की ओर।
हम्म।
नाभि तक का शरीर हमारा आकाश की ओर उठ जाता है और हमने पूरा श्वास को अंदर भरा और होल्ड किया।
हम्म।
जितनी देर हम रुक सकते हैं उतनी देर रुकना है। जिसकी क्षमता 20 सेकंड, 30 सेकंड, 1 मिनट है तो अपनी क्षमता के अनुसार रुकें।
हम्म।
और जैसे जैसे श्वास छोड़ना है तो धीरे धीरे नीचे झुक जाएं, वापस आ जाएं। ये भुजंगासन है।
सर, ये हमें ये वाला आसन हमें कितने टाइम जो है वो परफॉर्म करना पड़ता है? ये वाला आसन कितने टाइम तक हमें ये आसन करना पड़ता है? फाइव, टेन?
इसको हम पाँच बार भी कर सकते हैं, दस बार भी कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
इसमें मैं बताऊं जिसको कमर दर्द रहता है उसको विशेष लाभकारी, बिल्कुल रामबाण जिसे कहते हैं, भुजंगासन।
जी। हम्म।
और इसको हम जैसे कोई सामान्य है, स्वस्थ है, वो पाँच बार सात बार कर सकता है।
जी।
जिसको कमर दर्द है वो धीरे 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 इसकी संख्या बढ़ा सकता है, बीस बार तीस बार, जितना हम करेंगे तो उतना ही फिर फायदा मिलेगा, उतना ही लाभ होगा।
जी सर।
जी।
और सर जो इन इन आसनों को जो अभी स्टार्ट कर रहे हैं या करने वाले हैं, उनको ये कितने टाइम जो है ये आसन करना चाहिए?
वो तीन चार बार कर सकते हैं, जैसे कि आप पांच बार भी कर सकते हैं, लेकिन धीरे धीरे करना है।
जी सर। जी सर।
जब भी हम किसी आसन प्राणायाम को कर रहे हैं तो हमने बिल्कुल धीरे धीरे करना है।
हम्म।
जैसे जैसे हम अभ्यस्त होते रहेंगे तो हमने थोड़ा थोड़ा अपना गति भी बढ़ा सकते हैं, तो हर एक चीज़ में इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। जी। जी सर। अक्सर सर देखा जाता है कि लोग ये कहते हैं कि हम बहुत ज़्यादा योगासन करते हैं, हम दो घंटे योगासन करते हैं सुबह उठ के या एक घंटा योगासन करते हैं, लेकिन फिर भी उनको बेनिफिट नहीं मिलता, तो इसके पीछे क्या कारण है?
जी अदिति जी, वही बात है जो मैंने अभी कहा, उनकी विधि सही नहीं है।
जी।
जब हम आ, कोई भी आसन कर रहे हैं, प्राणायाम कर रहे हैं, या तो हम श्वास कुछ उलट फुलट कर रहे हैं, इसमें हमें ध्यान रखना है।
हम्म हम्म हम्म
जो भी जैसे कोई दर्शक हैं, किसी के कमेंट्स आते हैं भाई हमें लाभ नहीं हो पा रहा है, तो उसमें हमने ध्यान रखना है वही चार बातों का।
हम्म जी।
जो इन चार बातों को फॉलो करके चलेगा उनको हंड्रेड परसेंट लाभ होगा।
हम्म
मैं कहूँ सौ प्रतिशत लाभ।
जी सर।
जी, विधि, समय, एकाग्रता और निरंतरता। विधि हमारा जो मेथड है बिल्कुल सही राइट मेथड से करेंगे तो हमें बेनिफिट मिलेगा।
जी सर। हम्म जी सर। और सर हमें और कौन-कौन से योगासन जो है वो करने चाहिए आजकल के इस मौसम में?
अच्छा, तो इसमें हम कर सकते हैं जैसे कि हमने पेट के बल लेट के कर दिया, अब हम करेंगे पीठ के बल।
हम्म। जी सर।
जैसे पीठ के बल हम लेटते हैं तो उसमें वैसे तो बहुत से आसन हैं, सैकड़ों आसन हैं कहीं पुस्तकों में, कहीं भी हमारे जो हैं ग्रंथों में, तो हम कुछ जो आसान भी हैं दर्शकों को और थोड़ा जिससे लाभ अधिक भी है।
हम्म। जी।
जब हम पेट के बल लेट के आसन किया, जैसे अभी भुजंगासन, अब पीठ के बल करेंगे पवन मुक्त आसन बताऊं।
जी जी सर। हम्म हम्म
जैसे पवन मुक्त आसन है, कमर दर्द की बात है, या हमारे जो गैस इत्यादि आजकल ज़्यादातर यही शिकायत आ रही है कि किसी को कब्ज की समस्या है, किसी को गैस की एसिडिटी है, ये चीज़ें।
हम्म।
तो इसमें पवन मुक्त आसन है। पवन मुक्त, पवन माने हवा, वायु, मुक्त आसन, ठीक है।
हवा। आसन।
तो इसको हम कर सकते हैं। जैसे पहले जब कोई शुरुआत में कर रहा है, एक एक जगह से कर सकता है, एक पैर को पकड़ के हमने जैसे कि दोनों हथेलियों को उसके आगे इंटरलॉक करना है और पूरा हमने उसको छाती तक लाना है अपने घुटने को। और जैसे जैसे हमारा अभ्यास होता जाएगा तो हम दोनों जगहों से एक साथ कर सकते हैं, दोनों पैरों से।
स्टार्टिंग पॉइंट सर हमें एक ही अ, टांग से करना।
एक से, जी, क्योंकि दोनों से नहीं कर सकते, हमें अभ्यास नहीं है। जब हम शुरू कर रहे हैं तो हमने एक से करना है।
जी। जी, और इसको कितने मिनट करना चाहिए?
जी। इसमें वही है श्वासों का, जो भी हमारे आसन है, प्राणायाम है, श्वास का बहुत महत्व है।
जी।
जितनी देर हम जैसे इसकी श्वास भरा, छोड़ा, उतनी उतनी देर और बाकी इसको हम पाँच बार, दस बार कर सकते हैं।
जी सर।
जिसको कब्ज इत्यादि की समस्या है, गैस की है, उसके लिए तो मैं कहूँ एक दो आसन और एक कोई प्राणायाम कर ले तो इसी से ही बिल्कुल उस रोग को बिल्कुल नष्ट कर सकता है, भगा सकता है।
सर ये जितने भी आपने आसन अभी हमें बताए, क्या ये हमें सीक्वेंस वाइज़ ही करने हैं या हम इनको आगे पीछे भी कर सकते हैं?
वैसे तो देखिए थोड़ा सा है जब हम आसन करते हैं, जब हमारा शरीर जब हम सुबह उठते हैं थोड़ा शिथिल सा होता है तो हम थोड़ा सा यौगिक जॉगिंग भी कर सकते हैं उसके लिए।
हम्म। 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 जी।
थोड़ा अपने स्थान पर यौगिक जॉगिंग का वैसे एक पैकेज है छोटा बारह का, बारह यौगिक जॉगिंग का जो अभ्यास है उसको कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
फिर धीरे से कुछ एक आसन किए, उसके बाद हम प्राणायाम में प्रवेश करते हैं।
हम्म। जी।
जी।
और सर अ, अभी इस आसन के बाद जो है वो हमें कौन-सा आसन करना चाहिए, जो हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक हो?
अच्छा। इसके बाद वैसे अगला जो आसन है मैं बताऊं जो हमारी कमर के लिए भी है, श्वसन तंत्र को भी पुष्ट करेगा, क्योंकि विशेषकर आजकल जो भी रोग है वो इसी से रिलेटेड है।
हम्म। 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 जी सर, जी।
जैसे अभी आपने कोविड की बात की तो हमारे गले को, हमारे फेफड़ों को, लंग्स को ही सबसे पहले अटैक करता है।
हम्म, जी। हम्म।
तो जब ये हमारे पुष्ट होंगे तो हमें कोई प्रश्न ही नहीं बनता।
जी। जी सर।
तो अगला हम कर सकते हैं सेतुबंध आसन।
जी।
हम्म, इसमें हम दोनों पैरों को जैसे पीछे सिकोड़ कर लाएंगे दोनों पैरों को, और उनको हम उनकी एड़ी को हाथ से दोनों को पकड़ेंगे, ठीक है, और बीच का भाग जो हमारा उदर है, पेट है, उसको हम ऊपर उठा लेंगे।
हम्म। जी।
सेतुबंध आसन मीन्स हमारी एक पुल जैसी स्थिति बन जाती है, आकृति।
जी सर।
जी।
और सर तो इसको करने का हमें कितने टाइम तक ये आसन करना चाहिए?
अच्छा, जैसे कि जो संख्या की बात करूं तो वही है जैसे कि हमने तीन से पाँच बार किया, इतनी बार कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
और जैसे हम वही बात है कि श्वास जितनी देर तक हम रख सकते हैं उतनी देर करें, फिर धीरे से वापस।
हम्म।
मतलब किसी भी आसन में, प्राणायाम में ज़्यादा हम जोर ज़बरदस्ती ना करें, चाहे हमारे से दस सेकंड में होता है तो उतना ही करें।
जी। हम्म।
जी।
सर ये आसन जो हैं, ये सारे के सारे आसन क्या हमारे लिए लाभदायक रहते हैं या नहीं? क्या इनकी कोई लिमिटेशंस भी हैं या नहीं है?
देखिए, वैसे सभी आसन हैं, प्राणायाम हमें लाभ ही लाभ देते हैं, किंतु इसमें थोड़ा सा हमें सावधानियाँ सावधानियों का ध्यान रखना है।
जी। हम्म, हम्म,
जैसे कि कुछ, जैसे अभी कमर दर्द की बात आई तो उसको, जिसको कमर दर्द है उनको आगे नहीं झुकना है, जिनको हर्निया की समस्या है इत्यादि उनको पीछे नहीं झुकना है।
हम्म, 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 हम्म,
और जैसे कि हम यौगिक जॉगिंग करते हैं, जिनका बीपी हाई रहता है, ब्लड प्रेशर की दिक्कत है या किसी की सर्जरी वगैरह है, तो उनको ज़्यादा जोर दौड़ भाग नहीं करनी है।
हम्म, हम्म, हम्म,
यौगिक जॉगिंग बिल्कुल धीरे से करना है।
जी। जी सर।
जी।
अ, और सर हमारा जो नेक्स्ट आसन अ, आसन है जो आप हमारे दर्शकों को बताना चाहते हैं, हमें बताना चाहते हैं, वो कौन सा है?
जी, आसनों में जैसे कि मैं बात करूँ प्राणायाम की, प्राणायाम वैसे 90 से मैं 95% कहूँ तो प्राणायाम से लाभ मिलता है हमें।
जी। हम्म, हम्म, हम्म,
आसनों का अपना महत्व है, लेकिन प्राणायाम प्राणायाम मैं बताऊँ जैसे ज़्यादा ज़्यादा बेनिफिट होगा।
हम्म,
सबसे पहले भस्त्रिका प्राणायाम, जैसे हम किसी भी सुखासन, सिद्धासन, पद्मासन में बैठ जाएं अपने ही स्थान पर, जिसमें जिसको जिस तरह से सहजता पूर्वक जो बैठ सके, तो वो भस्त्रिका प्राणायाम में क्या रहता है, हमने धीरे से श्वास को लिया और छोड़ा अपनी फेफड़ों तक।
जी। हम्म, जी।
फेफड़ों को, जैसे फेफड़े हमारे एक ब्लैडर की तरह, हम गुब्बारे की तरह फूलते हैं।
हम्म, हम्म,
जो एक सामान्य व्यक्ति है तो उसके मैं कहूँ कहीं चालीस परसेंट फूलते होंगे, जो एक योगी है उसके अस्सी से नब्बे परसेंट फूलते ही।
हम्म।
हमारा प्रयास रहना चाहिए कि हमारे फेफड़े पूरे फूलें, तो हमें श्वास की दिक्कत कभी नहीं आएगी। भस्त्रिका प्राणायाम है।
इसको करने की विधि क्या रहती है सर? अक्सर इस अब इस प्राणायाम को लोग जो है वो गलत तरीके से करते हैं, इसको सही तरीके से अ, करने की विधि क्या रहती है?
जी। देखिए, हम किसी भी आसन में बैठ के, सुखासन, सिद्धासन, ठीक है, और ज़्यादा अच्छा रहेगा हम किसी भी मुद्राओं में बैठे।
जी। हम्म, हम्म, हम्म,
ये ज्ञान मुद्रा है और ये वायु मुद्रा है।
जी।
जैसे हम ज्ञान मुद्रा, ध्यान मुद्रा में बैठ जाएं तो उसमें हमने श्वास को भरना है और छोड़ना है, केवल इतना ही ध्यान रखना है।
हम्म। उसको सर हमें अ, अंदर अ, वो नहीं करना, डिपॉजिट नहीं करना?
अपनी नहीं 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 अपनी नासिका से श्वास लिया और छोड़ा, और ये श्वास हमने केवल अपने फेफड़ों तक लेना है।
हम्म, हम्म, जी।
ज़्यादा हम जैसे कि कई बार सामान्य से अपने पेट तक ले लेते हैं, तो वो ध्यान रखना है, हमारे फेफड़े फूले और बाहर छोड़ना है।
सामान्य, जी। जी सर।
जी।
और ये कितना कितने टाइम हमें ये अ, ये वाला प्राणायाम करना चाहिए भस्त्रिका में?
ये वाला प्राणायाम तीन से पाँच मिनट, तीन से पाँच मिनट।
3 से 5 मिनट।
जी।
तो इसमें से सर क्या हम गिनकर साँसें लेते हैं कि हमने इतनी साँस ली या अ, इतनी बार हमने छोड़ी या?
नहीं, देखिए, जैसे हम शुरू शुरू में करते हैं तो हो सकता है हमारी संख्या ज़्यादा हो, ठीक है, श्वास लिया और धीरे से करना है जिसको, और इसमें भी सावधानियों का ध्यान रखना है।
हम्म, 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 जी।
जिसका, जिस हार्ट से संबंधित है, हृदय रोग है, वो बिल्कुल धीरे से करे और उनके लिए बहुत लाभकारी है।
जी, जी, जी। जी, जी।
धीरे धीरे करे।
जी सर, जी।
जिसका बीपी हाई रहता है, वो बिल्कुल धीरे से करे, ठीक है?
जी। जी सर, जी।
जो सामान्य है वो थोड़ा गति से कर सकते हैं।
जी सर।
जी।
प्रोफेसर लीलाधर शर्मा जी, आज आपने बहुत ही उम्दा जानकारी हमारे दर्शकों के साथ साझा की कि हमें किस तरह से योगासन करने चाहिए और इनकी सही विधि करने की जो स्थिति होती है वो क्या होती है, मतलब सही तरीका इनका क्या रहता है। आप हमारे स्टूडियो में आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, धन्यवाद।
दर्शकों, तो ये था हमारा आज का कार्यक्रम। हम आशा करते हैं कि आज के कार्यक्रम से आप लाभान्वित हुए होंगे। अगले अंक में फिर आपसे मुलाकात होगी एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। नमस्कार।